Hello everyone, welcome back to GDC eTUTOR. जी हाँ, जैसे कि आप सभी को पता चल ही गया होगा, डी फार्मेसी एग्जिट एग्जामिनेशन इसकी डेट अनाउंस हो चुकी है। अभी हाल ही में 5 और 6 अक्टूबर को आपके एग्ज़ाम डेट्स अनाउंस किए गए हैं। तो इस एग्ज़ाम के लिए आपको प्रॉपर तरीके से प्रिपरेशन करने का ज़रूरत है और हम यही हमारा मेन मोटो है कि आपके हर एक डाउट्स क्लियर करें। और देखिए, आपको इस यूट्यूब चैनल पर इसके थ्योरीज भी मिलेंगे, सारे सब्जेक्ट्स के थ्योरी भी मिलेंगे, साथ ही साथ उसके एमसीक्यू भी प्रॉपर वे पर आपको कवर होकर मिलेंगे, क्योंकि मेन आपके पढ़ने का तरीका यही होना चाहिए। आपको सॉल्व करना है एमसीक्यूज, तो आपको उनके थ्योरीज भी पढ़ने पड़ेंगे, आपको उनके कॉन्सेप्ट पहले क्लियर करने पड़ेंगे और उसके बाद आप आगे बढ़ेंगे एमसीक्यू पर। यही हमारा भी मेन मोटो है और इसी सीरीज से चलेंगे। आपने अभी तक फार्मास्यूटिकल जूरिस्प्रूडेंस इसका चैप्टर 1 के आपने पूरे के पूरे थ्योरी भी देख लिए और अब बारी है इसके इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज की। डिस्कस करेंगे कौन-कौन से क्वेश्चंस यहाँ पर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है, कैसे कैसे क्वेश्चंस आपके एग्जिट एग्जाम के लिए निकल कर आ सकते हैं। तो जब भी इस वीडियो को देखोगे बिल्कुल ध्यान से देखना और सारे क्वेश्चंस उनके प्रॉपर एक्सप्लेनेशन भी यहाँ पर आपको देखते हुए चलना है, नोट डाउन करते हुए चलना जितने भी आपके लिए इंपॉर्टेंट बन रहे हैं। ये क्वेश्चन आपके डी फार्मेसी के सेशनल एग्जाम, फाइनल एग्जाम में हेल्प करेगा, साथ ही साथ आपके जब भी एग्जिट एग्जाम के लिए आप रेडी करोगे वहाँ पर भी ये आपको बिल्कुल हेल्प करेगा। तो देखेंगे 20 क्वेश्चन जो पूरी तरीके से आपके चैप्टर 1 के सारे टॉपिक्स को कवर अप करेंगे। General principle, history, various act of various act to the drug and pharmacy profession, ये सारी चीज़ें यहाँ पर अपन कवर अप करेंगे। चलिए थोड़ा सा स्पीडली देखते हैं, एक क्विक फास्ट रिवीजन अपन यहाँ पर कर लेंगे। पहला क्वेश्चन बोला गया है pioneer and father of pharmaceutical education in India, इनमें से किस व्यक्ति को इंडिया में फार्मेसी प्रोफेशन या फार्मेसी एजुकेशन का जनक बोला गया है, फादर के नाम से जानते हैं? प्रोफेसर टी के गजर साहब, प्रोफेसर महादेव लाल सराफ यानी इन शॉर्ट एम एल सराफ के नाम से जानेंगे, कर्नल आर एन चोपड़ा या डॉक्टर बी एन घोष। चलिए यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो प्रोफेसर एम एल सराफ या प्रोफेसर महादेव लाल सराफ, इन्हें इसलिए भारत में फार्मेसी शिक्षा का जनक माना जाता है या father of Indian pharmacy education के नाम से इन्हें जाना जाता है, क्योंकि इन्होंने सबसे पहले इंडिया में फार्मेसी के कोर्स स्टार्ट किए थे। और कहाँ पर स्टार्ट किया गया था तो बी एच यू में स्टार्ट किए थे, ये आपको ध्यान में रखना है। सबसे पहले वहाँ पर एक कोर्स उन्होंने लॉन्च किया, जो बीएससी का कोर्स वहाँ पर चलता था। उस समय उन्होंने अपने वाइस चांसलर से डिस्कशन किया और बोला कि सर इस जो हम बायो बीएससी करवाते हैं, प्लेन बीएससी जो केमिस्ट्री में हो रहा है, क्यों ना इसमें कुछ फार्मेसी वाले सब्जेक्ट्स भी ऐड करें। उसमें सबसे पहला सब्जेक्ट ऐड हुआ था फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री, और उसके बाद फार्माकोग्नोसी, और एक सब्जेक्ट था फार्मेसी, और इसे ही मिलाकर उन्होंने एक अलग से कोर्स ही बना दिया, बनवा लिया बी फार्मेसी करके। उस समय ये कोर्स तीन साल का था। तो सबसे पहली इसकी शुरुआत हुई थी बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में। उस, उस वहाँ पर सबसे पहले जड़ था, और अभी देखिए आज इन्हीं के बदौलत हम इस कोर्स में पढ़ रहे हैं, और ऐसे बहुत सारे, अ, इसी कोर्स में आगे बढ़कर B pharmacy, M pharmacy, PhD, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पर कर पा रहे हैं। सिर्फ और सिर्फ इन्हीं के कारण ये चीज़ें पॉसिबल हो पाई हैं। ये कभी भी ये, ये फार्मेसी फील्ड से नहीं थे, लेकिन इसके बावजूद भी इन्होंने अपना पूरा का पूरा जीवन का योगदान अपने फार्मेसी फील्ड को ही संवारने में दे दिया था। इसलिए इनके लिए एक, अ, स्लोगन भी, अ, बोला जाता है कि not a pharmacist but for the pharmacist. चलिए ठीक है, ध्यान रखना, सिक्स्थ मार्च को इनका बर्थ एनिवर्सरी होता है, इन, इनका डेट ऑफ बर्थ होता है। इस कारण से इन्हें, अ, बोला जाता है कि the, the day of Indian pharmaceutical education day, ठीक है, happy Indian pharmacy education day के नाम से भी इसे मनाया जाता है। फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया ने इसका ऑफिशियल अनाउंसमेंट किया था। चलिए यहाँ पर देखते हैं, चेयरमैन बताया गया है ड्रग इंक्वायरी कमेटी, और इसका एस्टैब्लिशमेंट जब 1927 में हुआ था, इसके चेयरपर्सन कौन है आपको ये बताना है। ड्रग इंक्वायरी कमेटी क्यों बनाया गया था, इंपॉर्टेंट समझना, अगर आपने क्लास में ध्यान दिया होगा तो पता चलेगा क्यों बनाया गया था ड्रग इंक्वायरी कमेटी। क्योंकि उस समय जब ड्रग्स बनाए जा रहे थे, या तो उनका मैन्युफैक्चरिंग हो रहा था, इंपोर्ट हो रहा था, एक्सपोर्ट हो रहा था, सेल हो रहा था, उस समय कहीं ना कहीं, अ, क्वालिटी में थोड़ा सा कंप्राइ-, कंपेरिजन किया जाता था, वो, अ, प्रॉपर तरीके से जिस क्वालिटी में बनाना चाहिए, जो स्टैंडर्ड गाइडलाइंस, जो प्रोसीजर को फॉलो करना चाहिए, वो उस समय नहीं किया जाता था। तो उन सारी चीज़ों को रोकने के लिए, स्टॉप करने के लिए और प्रॉपर एक क्वालिटी और एक सेफ्टी, अ, एक इफिशियंसी के साथ हमें ड्रग्स मिल सके पेशेंट को, इस कारण से इस इंक्वायरी कमेटी को बनाया गया था under the chairmanship of late colonel R N Chopra. ठीक है, ध्यान रखेंगे आर एन चोपड़ा। इनके द्वारा भी बहुत सारी कमिटीज़ हैं, जैसे बोर के द्वारा बोर कमेटी, भाटिया कमेटी और ऐसे बहुत सारे कमिटीज़ हैं। आपको पूरे हिस्ट्री में यही सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। यहाँ पर देखते हैं 1903 में एक छोटी सी फैक्ट्री, एक छोटा सा कारखाना खोला गया था पेरल में, पेरल बॉम्बे में एक छोटा सा कारखाना खोला गया था, जो आज के डेट पर एलेम्बिक केमिस्ट के नाम से या एलेम्बिक केमिकल वर्क्स के नाम से जाना जाता है। ये किसके द्वारा खोला गया था ये आपको बताना है। Mister Bathgate, professor T K Gajjar, professor M L Mahadevlal Shroff या आचार्य पी सी रे।
चलिए यहाँ पर अगर, अ, मिस्टर बथगेट की बात करते हैं, इन्होंने सबसे पहले फार्मेसी शॉप या केमिस्ट शॉप ओपन किया था। प्रोफेसर टी के गजर की बात करते हैं तो इन्होंने छोटी फैक्ट्री ओपन की थी, ठीक है, पैरल बॉम्बे में छोटा फैक्ट्री ओपन किया था, जिसे आज के डेट पर एलेम्बिक केमिकल वर्क्स के नाम से जाना जाता है, ठीक है। चलिए यहाँ पर बोला गया Bengal chemist and pharmaceutical works, ये किसके द्वारा एस्टेब्लिश किया गया था? अच्छा, ये जो स्टार्टिंग चीज़ें हैं इन्हें बिल्कुल ध्यान रखना। सबसे पहला केमिस्ट शॉप किसने ओपन किया था? तो मिस्टर बदगेट ने द्वारा, ठीक है। स्मॉल फैक्ट्री किसके द्वारा? तो टी के गजर साहब के द्वारा। और यहाँ पर Bengal chemical and pharmaceutical works ये कलकत्ता में किया गया था। कहाँ पर, किसके द्वारा किया गया था? ये हो जाएंगे आचार्य प्रफुल्ल चंद्रा रॉय या पीसी रॉय के नाम से इन्हें जाना जाता है, ठीक है। ये तीन चीज़ें बिल्कुल आप ध्यान में रखना जब भी अगर इस एग्जाम में बैठ रहे हो, एग्जिट एग्जाम या इस टॉपिक को, इस चैप्टर को जब भी पढ़ रहे हो, ये तीन नाम आपको हमेशा सुनने को मिलेंगे ही मिलेंगे। इस बात को बिल्कुल गांठ बांध के रख लो और अच्छे तरीके से इसे रिमेंबर करके रखना। अगला देखते हैं, इनमें से ये सभी स्टेटमेंट आपको इनकरेक्ट निकालना है। ये सभी स्टेटमेंट फार्मास्यूटिकल लेजिस्लेशन के लिए करेक्ट है, लेकिन अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन आपको इनकरेक्ट निकालना है। चलिए पढ़ते हैं। To promote the indigenous research technology, जी हाँ, फार्मेसी प्रोफेशन में रिसर्च टेक्नोलॉजी को बढ़ाने का मेन मोटो है फार्मास्यूटिकल लेजिस्लेशन। क्यों बनाया गया है? ताकि हम इंडिया में फार्मेसी फील्ड में जो भी रिसर्च हो रहे हैं उस टेक्नोलॉजी को, उस मेथडोलॉजी को हम इम्प्रूव कर सकें। दूसरा, to promote the health care system, बिल्कुल हेल्थ केयर सिस्टम, क्योंकि मेडिसिन को अगर उसके क्वालिटी हम बढ़ाएंगे तो हेल्थ केयर सिस्टम बिल्कुल इंक्रीज होगा ही होगा। To regulate the practice of pharmacy, चलिए ये देख लेते हैं। To control the prices of drugs, किसी भी ड्रग का प्राइस प्रॉपर तरीके से कंट्रोल हुआ जाए, उसके प्रिपरेशन में एक प्रॉपर स्ट्रेटजी मेंटेन करें, एक प्रॉपर स्टैंडर्ड मेंटेन किया जाए, एक पर्टिकुलर, अ, प्रोसीजर से चला जाए, ये इनका मेन काम रहेगा। हेल्थ केयर सिस्टम बढ़ाया जाए, उसे प्रमोट किया जाए, बट फार्मेसी प्रैक्टिस की बात करते हैं, ये इनका काम नहीं रहेगा। आपको एक्सेप्शनल केस यहाँ से निकालना था, ध्यान में रख लेना। यहाँ पर पूछा गया हुआ among the following is refer to be the father of Indian pharmacy. अच्छा देखिए क्वेश्चन कैसे पूछा था, अभी इसके पहले father of Indian pharmaceutical education पूछा गया था और यहाँ पर पूछा गया है इंडियन फार्मेसी। थोड़ा सा कंफ्यूज करके पूछेगा, लेकिन ध्यान में रखना, नाम आपके लिए वही रहेगा, प्रोफेसर महादेव लाल सराफ, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। Health survey and development committee was appointed by government in India, किस समय इसका अपॉइंटमेंट किया गया था? 1945, 40, 43 या 48 में। Health survey and development committee ये किया गया था 1943 में। इसके ऐसे जितने भी आपके ईयर्स वाले रहते हैं ध्यान में रखना है, चेयरमैनशिप ध्यान में रखना है। कब किया गया था? 1943 में। Under the chairmanship of whom?
सर जोसेफ बोर, इनके द्वारा, जिसे बोर कमेटी के नाम से भी जाना जाता है, ये आपको रिमेंबर करना है, ठीक है। सारे कीवर्ड्स बिल्कुल ध्यान में रखना, किसके द्वारा किया गया था, कब किया गया था और उसे दूसरे किस नाम से भी जाना जाता है, ये तीन पॉइंट याद रखना, आपके लिए चीजें बहुत ईजी हो जाएंगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, government of India appointed the pharmaceutical inquiry committee in 1953 under the chairmanship of, ठीक है, क्या बनाया गया? फार्मास्यूटिकल इंक्वायरी कमेटी। इसके पहले हमने ड्रग इंक्वायरी कमेटी देखा था आर एन चोपड़ा के अंतर्गत, और यहाँ पर फार्मास्यूटिकल इंक्वायरी कमेटी 1953 में बोला गया है, किसके अंतर्गत बनाए? Late doctor B N Ghosh के द्वारा, general S S Bhatia, general S S Bhatia के द्वारा। चलिए थोड़ा सा आपको आंसर यहीं पर मुझसे ही गलती से क्लिक हो गया, इग्नोर करेंगे उसे। Acharya Prafulla Chandra Roy and professor M L Shroff. तो इसके लिए करेक्ट आंसर निकलेगा आपके पास एस एस भाटिया, ठीक है, भाटिया कमेटी के नाम से भी इसे जानते हैं। चेयरमैनशिप यहाँ पर भी आपको ध्यान में रखते हुए चलना है। चलिए बिल्कुल बीच बीच में हिंदी नाम भी याद रखना, भेषजक जांच समिति, ठीक है, जनरल एस एस भाटिया के द्वारा बनाया गया था या इनके चेयरमैनशिप के अंतर्गत बनाया गया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, देखिएगा क्या बोला गया है, community committee to look into the drug industry and various aspect of drug like licensing, price control, import, export, role of foreign sector, quality control was headed by. ठीक है, किसी भी ड्रग का प्राइस कंट्रोल करना, उसका इंपोर्ट एक्सपोर्ट को देखना, ये किस कमिटी के अंतर्गत था, किस कम-, किस कम-, अ, कम्युनिटी का ये मेन रोल था, ये आपको बताना है। भाटिया कमेटी, मुदलियर कमेटी, हाथी या, अ, बोर कमेटी। चलिए ये आ जाएगा आपके लिए करेक्ट आंसर हाथी कमेटी। और इनके भी चेयरमैन को याद रखना, चेयरमैन इन द सेंस आपको बहुत इजी तरीके से याद हो जाएगा। देखिए जैसे आर एन चोपड़ा हैं तो चोपड़ा कमेटी, उनके सरनेम से ही कमेटी आपको देखने को मिल गया। यहाँ पर हाथी कमेटी जयसुख लाल हाथी के द्वारा, आप अगर ऑप्शन देखेंगे तो तुरंत ही आपको आंसर मिल जाएगा क्योंकि नाम में ही आंसर छुपा हुआ है, बस थोड़ा सा आपको कोरिलेट करना है। यहाँ देखते हैं 1953 में यूनाइटेड प्रोविजन फार्मास्यूटिकल एसोसिएशन बनाया गया, जिसे आज के डेट पर कन्वर्ट करके दूसरे नाम से भी जाना जाता है। इस नाम को आपको बताना है, Indian medical association, Indian pharmaceutical association, pharmacopoeia association या इंडियन pharmacist एसोसिएशन। देखिए ये सारे एसोसिएशन आज के डेट पर एक्टिव हैं, लेकिन आपको बताना है जो pro-, अ, यूनाइटेड प्रोविजन फार्मास्यूटिकल एसोसिएशन बनाया गया था उससे चेंज करके बना दिया गया अब इंडियन फार्मास्यूटिकल एसोसिएशन। ठीक है, ध्यान रखना इंडियन फार्मास्यूटिकल एसोसिएशन। बाकी सारी चीज़ें आप यहाँ पर इग्नोर करेंगे, ये रिमेंबर करते हुए रखना। छोटे-छोटे क्वेश्चंस हैं, बिल्कुल वन लाइनर टाइप के क्वेश्चंस हैं, लेकिन गलती आपको नहीं करना है, इस बात को बिल्कुल ध्यान में रखेंगे। यहाँ पर पूछा गया है Following committee is appointed by government of India under the chairmanship of A L Mudaliar, ठीक है, A L Mudaliar, doctor A L Mudaliar के अंतर्गत कौन सी, इसकी, इनके चेयरमैनशिप के अंतर्गत कौन सा कमेटी यहाँ पर चला है, ये आपको बताना है। Health survey and growth committee, health survey and planning committee, evolutionary committee and health survey and development committee. चलिए यहाँ पर अगर, अ, मुदलियर सर के द्वारा बात करते हैं तो हेल्थ सर्वे के साथ साथ प्लानिंग कमेटी इनके अंतर्गत, इनके द्वारा ये बनाया गया था, इनके द्वारा इस्टेब्लिश किया गया था या इनके चेयरमैनशिप में ये चीज़ें पॉसिबल हो पाई थी। ये आपको बिल्कुल रिमेंबर करते हुए चलना है। हमेशा से मैं यही आपको बोलूँगा, ठीक है, स्वास्थ्य सर्वेक्षण और योजना समिति, ठीक है, हिंदी नाम भी बिल्कुल बीच बीच में याद रखना, आपको पढ़ने के लिए आसानी हो जाएगा। यहाँ पर देखते हैं who appointed the first chemist shop. चलिए बताना, आप कमेंट करके इसका आंसर बता दोगे, बहुत इजी सा है। सबसे पहला केमिस्ट शॉप किसके द्वारा किया गया था? Bathgate, professor T K Gajjar, M L Saraf या आचार्य पी सी रॉय। चलिए अब इनमें से कौन सा करेक्ट आंसर आ जाएगा? सिंपली यहाँ पर आपके लिए मिस्टर बथगेट, ठीक है, इनके द्वारा केमिस्ट शॉप यहाँ पर लिख रहा हूं मैं, ठीक है, ये केमिस्ट शॉप ओपन किया था। इन्होंने क्या किया था, एक स्मॉल फैक्ट्री कहाँ पर, कहाँ पर, बैरल में, बैरल बॉम्बे में, मुम-, बॉम्बे में यहाँ पर किया था। Professor Mahadev Lal Saraf, father of Indian pharmacy, and PC Roy, Bengal chemicals, ठीक है। तो इनके एटलीस्ट ये चार नाम, ये चार नाम आप बिल्कुल हिस्ट्री में जरूर से ध्यान रखना, क्वेश्चन यहाँ से जरूर निकलेगा आपके एग्जिट एग्जाम के लिए, एक आध क्वेश्चन तो यहाँ से आएगा ही आएगा, बिल्कुल रिमेंबर करते हुए चलना। अगला देखते हैं बंगाल केमिकल एंड फार्मास्यूटिकल, ठीक है, ये जो कलकत्ता में जो पीसी रॉय के द्वारा स्टार्ट किया गया था, इसका एस्टैब्लिशमेंट ईयर बताना है, ईयर बताना है 1901, 48, 03, 19, 1898। चलिए थोड़ा सा परेशानी हुआ यहाँ पर, क्वेश्चन देख के तो आपको यहाँ समझ में आ गया आचार्य पीसी रॉय के द्वारा किया गया है, लेकिन अब पूछ क्या दिया आपसे यहाँ पर, किस ईयर में किया गया था, क्या जाएगा 1901, ठीक है, 1901 ईयर ऑफ एस्टैब्लिशमेंट या ईयर ऑफ, अ, स्टार्टिंग, ये आप जरूर से ध्यान में रखना, इंपॉर्टेंट रहेगा ही रहेगा आपके लिए। चलो अगला देखते हैं, to inquire the legislation that allow only qualified person to access the pharmacy profession is the function of, ठीक है, इसके अनुसार जो पूरी तरीके से वेल क्वालिफाइड स्किल्ड पर्सन है सिर्फ उन्हें ही हम फार्मेसी प्रोफेशन में, अ, अलाउ करेंगे, उन्हें ही फार्मेसी प्रैक्टिस के लिए अलाउ किया जाएगा। किसके द्वारा ये बताया गया है? ड्रग इंक्वायरी कमेटी के द्वारा, health care committee, Indian government या काउंसिल ऑफ स्टेट के द्वारा। क्या जाएगा? ड्रग इंक्वायरी कमेटी, इसी का मेन रोल है, इन्होंने ही इसका एस्टैब्लिशमेंट किया, इन्होंने ही बताया कि नहीं जो कैंडिडेट पूरी तरीके से वेल क्वालिफाइड रहेंगे सिर्फ वही एलिजिबल रहेंगे कि वो किसी भी तरीके का फार्मेसी प्रैक्टिस कर सके इन इंडिया। चलो यहाँ देखते हैं ड्रग इंक्वायरी कमेटी से एक और क्वेश्चन, ठीक है। Drug inquiry committee and health and survey and development committee, ठीक है, ये आगे बढ़कर किस, किस एक्ट को ये या किस संविधान को ये क्या कर रहा है, आगे बढ़कर इसे सपोर्ट कर रहा है या आगे बढ़कर उसमें डेवलप हो रहा है। Pharmacy act, drug act, drug act 1948 and pharmacy act 1947। चलिए क्या आ गया यहाँ पर करेक्ट आंसर आपका? फार्मेसी एक्ट 1947, क्योंकि इनका मेजर काम क्या है, फार इन्होंने बताया कि जो वेल क्वालिफाइड पर्सन है सिर्फ वही, उन्हीं का काम रहेगा कि वो फार्मेसी प्रैक्टिस कर सकते हैं। इट मीन्स फार्मेसी प्रोफेशन को इम्प्रूव करना है इनके अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं फार्मेसी एक्ट का, तो फार्मेसी एक्ट को भी इसीलिए बनाया गया है ताकि फार्मेसी एक्ट के अंतर्गत हम प्रॉपर तरीके से फार्मेसी एजुकेशन को, फार्मेसी प्रोफेशन को इंडिया में रेगुलेट करवा सकें और जो वेल क्वालिफाइड पर्सन है बस उन्हें ही ये सारी चीज़ें मिल सकें, और ताकि इससे क्या होगा, इंडिया में फार्मेसी प्रोफेशन इंप्रूव होगा और क्वालिटी हमारे, अ, कस्टमर्स को या हमारे, अ, पेशेंट बोलना ज़्यादा सही रहेगा, तो पेशेंट को एक प्रॉपर और सेफ और एफिशिएंट मेडिसिन मिल सकेंगे। ये सारी चीज़ें पॉसिबल हो जाएंगी और ये मेन ऑब्जेक्टिव है किसका, फार्मेसी एक्ट का, ठीक है। ईयर ऑफ पासिंग याद रखना। Drug inquiry committee is also known as, बताना ड्रग इंक्वायरी कमेटी किसके द्वारा किया गया था, नाम बता देना आपको समझ में आ जाएगा। किसके द्वारा, कि, किसके चेयरमैनशिप के अंतर्गत ड्रग इंक्वायरी कमेटी का शुरुआत किया गया था, किसके द्वारा किया गया था, तो ये आ जाएंगे आपके आर एन चोपड़ा, ठीक है, late colonel R N Chopra. तो चोपड़ा के नाम से ही क्या आ जाएगा आपके पास यहाँ पर, Chopra committee. Health care committee हटा दीजिए, थेराप्यूटिक कमेटी हटा दीजिए, मुखर्जी कमेटी हटा दीजिए, चोपड़ा कमेटी, ठीक है। नाम आप याद रखेंगे, वहीं से आपको करेक्ट आंसर मिल जाएगा तुरंत। ड्रग बिल कब पास हुआ था बताना, इंट्रोड्यूस्ड कब हुआ था, 1940 में, 45, 47 या 54 में। ड्रग बिल, किसी भी ड्रग के लिए एक पर्टिकुलर, अ, प्राइस डिसाइड करना, एक पर्टिकुलर उसका, अ, रेट डिसाइड करना, ये 1940 में स्टार्ट किया गया था, 1948, 40 में इसे सबसे पहले पेश किया गया था, ठीक है। चलिए, किसके द्वारा किया गया था, तो लेजिस्लेटिव असेंबली में किया गया था। जो भी बिल पास होते हैं लेजिस्लेटिव असेंबली में पास होते हैं। यहाँ देखते हैं first time in India chemist shop, ठीक है, केमिस्ट शॉप जो ओपन हुआ था कलकत्ता में, किनके द्वारा, बथगेट के द्वारा, वो कब किया गया था ये आपको बताना है। 1857, 1910, 1901 या 1811, ये, ये बताएंगे, ठीक है, कब किया गया था। तो सबसे अगर हम इनकी बात करते हैं, अ, प्रोफेसर, अगर यहाँ बात करते हैं बथगेट के द्वारा, बथगेट के द्वारा कलकत्ता में ओपन किया गया था, लेकिन यहाँ पर आपसे क्या पूछा गया है, ईयर पूछा गया है। क्या जाएगा करेक्ट आंसर, 1910 हटा दीजिए, 1901 भी हटा दीजिए, एटीन्थ इलेवन, ठीक है, एटीन्थ इलेवन में, और ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर याद रखनी है। एटीन्थ इलेवन में सबसे पहला केमिस्ट शॉप, 1821 में एपोथिकेरी शॉप ओपन किया गया था, 1901 में बंगाल केमिकल एंड 1903 में फैक्ट्री एट पैरल या जिसे एलेम्बिक केमिकल्स के नाम से भी जाना जाता है। ये सारी चीज़ें बिल्कुल याद रखना। यहाँ पर देखते हैं who is considered as the father of English jurisprudence. Father of English jurisprudence, ये थोड़ा सा हट के क्वेश्चन मिला आपको, थोड़ा सा हट के क्वेश्चन मिला। फादर ऑफ इंग्लिश जूरिस्प्रूडेंस किन्हें बोला जाता है? ब्लैक स्टोन, ऑस्टिन, हर्बर्ट स्पेंकर या सेविंजिन। करेक्ट आंसर निकलेगा यहाँ पर आपके लिए ऑस्टिन, ठीक है, ध्यान रखना है। ये चीज़ें आप देखेंगे आपके बुक में भी आपको देखने को मिल जाएगा। ऑस्टिन, इन्हें क्या बोला जाएगा? फादर ऑफ इंग्लिश जूरिस्प्रूडेंस, क्योंकि इन्होंने, अ, अ, टाइटल दिया या बोल सकते हैं एनालिटिकल स्कूल इसका, अ, शुरुआत किया था, इस कारण से इन्हें इंग्लिश जूरिस्प्रूडेंस के फादर के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Following is the recommendation given by the drug inquiry committee. Drug inquiry committee कौन कौन सा रिकमेंडेशन देती है या इसका ऑब्जेक्टिव आप बता सकते हैं। Formation of the central and state pharmacy councils, चलिए, sitting of test laboratories in all state, appointment of an advisory board to advise the government या ऑल ऑफ द अबव। क्या काम है ड्रग इंक्वायरी कमेटी का? इनका मेजर रोल है कि हर एक स्टेट में स्टेट Pharmacy काउंसिल, आपके स्टेट में भी होगा ही स्टेट Pharmacy काउंसिल, और साथ ही साथ सेंट्रल Pharmacy काउंसिल जिसे हम पीसीआई के नाम से जानते हैं, उसका एस्टैब्लिशमेंट करना। साथ ही साथ जितने भी लेबोरेटरीज हैं या जितने एनालिटिकल बॉडीज़ हैं वहाँ प्रॉपर तरीके से लैब्स मेंटेन रहें, सारी इक्विपमेंट्स वहाँ पर प्रॉपर तरीके से वर्क करें, ये काम भी इनका रहता है, मतलब ये इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है। और साथ ही साथ एक एडवाइजरी बॉडी भी बनाने का इनका काम रहता है, जैसे कि कंसल्टिव बॉडी बोल सकते हैं या हम यहाँ पर सिंपली बोल सकते हैं D T A B, drug technical advisory board. ये बनाने का काम किसका रहेगा? ड्रग इंक्वायरी कमेटी का। तो आपको तीनों ही ऑप्शंस यहाँ पर करेक्ट देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। ऑल ऑफ द अबव भी आपके लिए करेक्ट आंसर यहाँ पर निकल कर आ जाएगा। चलिए, बस यही करना है। ऐसे ही MCQs आपको बिल्कुल रिमेंबर करके रखना है, बहुत इजी रहेगा और एकदम इजी लैंग्वेज में समझेंगे। इनके एक्सप्लेनेशंस भी हम प्रॉपर तरीके से लेते चलेंगे। जो बीच में अभी चार्ट्स एंड टेबल्स आए थे उनका स्क्रीनशॉट लेकर रख लेना, सेव रख लेना अपने पास, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन निकल कर आते ही आते हैं, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ ऑल द बेस्ट आप सभी को एग्जामिनेशन के लिए। मिलते हैं आप सभी से अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Stay tuned with GDC eTUTOR. Thank you all.